Hello everyone, welcome to Chahal Academy. This is Anubhav Dipani, faculty of GS at Chahal. आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो पॉलिटी के हमारे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से इसीलिए है क्योंकि इस टॉपिक से हमें ये पता चलेगा कि गवर्नमेंट अपने फाइनेंसेस को किस तरीके से मैनेज करता है और गवर्नमेंट अपने पैसों को कहां और किस तरीके से कलेक्ट करके रखता है। और आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो दो हमारे इंपॉर्टेंट फंड्स हैं जिन्हें हम लोग consolidated fund of India and contingency fund of India के नाम से जानते हैं। सबसे पहले हम लोग ये देखते हैं कि आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने क्या-क्या वाले हैं। सबसे पहले हम लोग ये समझेंगे कि टैक्स का मतलब क्या होता है। गवर्नमेंट जब हमसे एक बार टैक्स कलेक्ट कर लेती है तो उस टैक्स का करती क्या है, consolidated fund of India क्या होता है, उसका रोल क्या होता है, और contingency fund of India क्या होता है और उसका रोल क्या होता है। सबसे पहले हम लोग एक बहुत सिंपल चीज समझने की कोशिश करते हैं कि टैक्स का मतलब होता क्या है। देखिए, इस देश के जो सिटीजन्स होते हैं वो फ्री पब्लिक सर्विसेज के लिए, जो गवर्नमेंट से हम लोग पब्लिक सर्विसेज रहते हैं, उन पब्लिक सर्विसेज के लिए जो पैसा गवर्नमेंट को देती है उसी पैसे को हम लोग टैक्स कहते हैं। जब हम गवर्नमेंट को अपनी इनकम का एक छोटा सा सोर्स देते हैं, बदले में गवर्नमेंट हमें बहुत सारी चीजें प्रोवाइड करती हैं, जैसे कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में फ्री ट्रीटमेंट हो गया, या फिर गवर्नमेंट स्कूल्स, गवर्नमेंट कॉलेज, या फिर स्कॉलरशिप, सब्सिडीज, या फिर जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर को हम लोग यूज करते हैं जैसे कि roads, railways, airports, drainage system, इसके अलावा पुलिस या आर्मी से जो हम प्रोटेक्शन लेते हैं, या फिर जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम्स हम लोग सुनते हैं, या फिर बैंक सर्विसेज जैसी चीजें होती हैं, वो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट चलाती है हमारे टैक्स के पैसे से। इसीलिए टैक्स कलेक्शन करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। एक बार जब यहां पर हम लोग देखते हैं कि टैक्स तो हम लोग देते ही हैं, लेकिन अगर मेजर कैटेगराइज हम लोग करने की कोशिश करें तो दो तरीके के टैक्स मेजरली हम लोग अपनी गवर्नमेंट को देते हैं, जिसे हम लोग डायरेक्ट टैक्स या इनडायरेक्ट टैक्स के नाम से जानते हैं। डायरेक्ट टैक्स का मतलब होता है एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि इनकम टैक्स या कॉर्पोरेट टैक्स, और इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब जैसे जो सबसे रिसेंट का है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, जिसे हम जीएसटी के नाम से भी जानते हैं। एक बार गवर्नमेंट जब ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स कलेक्ट कर लेती है तो उस टैक्स के पैसे को consolidated fund of India में रखती है। अब ये जो consolidated fund of India है ये बेसिकली इंडियन गवर्नमेंट का एक बैंक अकाउंट की तरह काम करता है। यानी कि इसका मतलब ये है कि जिस तरीके से हमारा अपने अपने बैंक में अकाउंट होता है जिसमें हम अपनी सेविंग्स या अपनी कमाई रखते हैं, उसी तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी अपनी जो कमाई है एक जगह सुरक्षित रखती है और उसे ही consolidated fund of India कहा जाता है, जो एक बैंक अकाउंट की तरह ही ट्रीट किया जाता है। अब बात यहाँ पर यह आती है कि ये consolidated fund of India में जो पैसा गवर्नमेंट ने रखा है, ये काम कहां कहां आता है। साल में जब एक बार नेशनल गवर्नमेंट बजट लेकर आती है, जिसे हम लोग एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के नाम से जानते हैं, तो वो जो बजट में पैसा पूरा का पूरा एलोकेट किया जाता है अलग-अलग स्कीम्स को, स्टेट गवर्नमेंट्स को या फिर यूनियन टेरिटरीज को या मिनिस्ट्रीज को, ये सारा का सारा पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन उसी consolidated fund of India के पैसे से किया जाता है। अगर हम लोग consolidated fund of India को थोड़ा सा टेक्निकल वे में समझने की कोशिश करें तो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 266 क्लॉज 1 के अंदर हमें ये consolidated fund of India देखने को मिलता है। गवर्नमेंट के जितने भी एक्सपेंडिचर हमें देखने को मिलते हैं, चाहे बेसिकली वो स्कीम्स के हों या फिर किसी स्टेट गवर्नमेंट को फंड देने के, सारे के सारे खर्चे इस consolidated fund से ही किए जाते हैं। इसके अलावा ऐसा नहीं है कि consolidated fund of India में एक बार पैसा चला गया तो गवर्नमेंट जब चाहे उस पैसे को निकाल सकती है, ऐसा नहीं है। पार्लियामेंट को भी एक प्रोसेस, एक बिल पास करने की प्रोसेस फॉलो करनी पड़ती है consolidated fund of India से पैसा निकालने के लिए। और एक बार जब consolidated fund of India से पैसा निकल जाता है और गवर्नमेंट उसे खर्च करती है, तो जो एक्सपेंडिचर हुआ है उसकी भी ऑडिटिंग या अकाउंटिंग या लेखा जोखा किया जाता है controller and auditor general of India के द्वारा, जिसे हम लोग सीएजी के नाम से जानते हैं। अब ये जो consolidated fund of India है, इसमें सारे के सारे रेवेन्यूज और सारे की सारी जो पेमेंट्स हैं वो सब कुछ यहीं पर होती हैं, चाहे आपको यहां से क्रेडिट करना हो या डेबिट करना हो, सारा का सारा पैसा consolidated fund of India में ही आता है। एक चीज तो हम लोगों ने देख ली कि गवर्नमेंट बेसिकली टैक्स कलेक्शन के पैसों को consolidated fund of India में रखती है, लेकिन इसके अलावा गवर्नमेंट जो लोन्स रेज करती है या ट्रेजरी बिल से पैसा कमाती है या टैक्स के अलावा जो दूसरे रिसोर्सेज से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पैसा कमाती है, या मान लीजिए कि हमने किसी फॉरेन कंट्री को या किसी दूसरे इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन को पैसा दिया हुआ है लोन के नाम पर, तो उस लोन पर जो इंटरेस्ट हमें मिलता है, ब्याज हमें मिलता है, या वो लोन वापस पूरा का पूरा गवर्नमेंट को मिलता है, ये सारे के सारे पैसे और income government consolidated fund of India में ही रखती है। ये consolidated fund of India basically हमारे डेली एक्सपेंडिचर के लिए और लॉन्ग टर्म एक्सपेंडिचर के लिए तो काम आता है, लेकिन कभी-कभी ऐसी सिचुएशन भी आती है गवर्नमेंट के सामने जहां पर गवर्नमेंट को अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंडिचर करना पड़ता है, ऐसे एक्सपेंडिचर जिसके बारे में गवर्नमेंट ने सोचा नहीं था कि एकदम से इतना पैसा खर्च करना पड़ जाएगा। तो उसके लिए हम लोगों ने एक और अलग से फंड जनरेट किया है जिसे हम लोग contingency fund of India के नाम से जानते हैं। मान लीजिए गवर्नमेंट के सामने अगर कोई ऐसा खर्च आ जाता है, एक्सपेंडिचर आ जाता है जिसके बारे में गवर्नमेंट ने सोचा ना हो, मान लीजिए कोई डिजास्टर हो गया, अब उस डिजास्टर को मैनेज करने के लिए हमें पैसा चाहिए, तो वहां वो पैसा contingency fund of India से लिया जाता है। इसीलिए इस contingency fund of India को इमरजेंसी फंड ऑफ गवर्नमेंट के नाम से भी कहते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 267 क्लॉज 1 के अंडर आता है। अब जिस तरीके से consolidated fund of India India के पार्लियामेंट के अंडर आता है, गवर्नमेंट के अंडर आता है, उसी तरीके से ये जो contingency fund of India है वो सीधे तौर पर प्रेसिडेंट के अंडर ही आता है। और इस contingency fund of India को पूरी तरीके से मैनेज करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है वो फाइनेंस सेक्रेटरी की होती है, मतलब फाइनेंस मिनिस्ट्री के जो सेक्रेटरी हैं उनकी होती है। एक वक्त था इंडिया में 2005 के आसपास जब contingency fund of India में सिर्फ 50 करोड़ रुपए के आसपास होते थे, लेकिन 2005 में 50 करोड़ से बढ़ाकर उस अमाउंट को 500 करोड़ कर दिया गया। इसी तरीके के पॉलिटी के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को जो आपकी यूपीएससी की Civil Services एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, अगर आप इन्हें डिटेल में और सिंपल लैंग्वेज में समझना चाहते हैं, so please keep following Chahal Academy. I will see you in the next video. Thank you very much.